नमस्कार, आप देख रहे हैं The India TV और मैं हूं आपके साथ सद्दाम करीमी। आज Bharat Jodo nay yatra को एक महीने पूरे हो चुके हैं और उसके बाद अब उत्तर प्रदेश में बहुत जल्द जो है Bharat Jodo nay yatra जो है अब प्रवेश करने वाला है। लेकिन सवाल इस बात को लेकर है कि आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 10 साल में जो झूठ की खेती हुई है उसका मैं आज पर्दाफाश करने आया हूं, क्योंकि जिस तरह से उनके कार्यकाल में जो 10 साल का कार्यकाल रहा है उसमें किस तरह से जो है किसानों को लेकर जो बात होती है, किसान को लेकर जो उनके हक हुकूक की बात होती है, उनके हिस्सेदारी की जो बात होती है वो नहीं मिल पा रहा, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से अपने वादे किए थे अपने जो है कार्यकाल में, उन्होंने साफ तौर पे कहा था कि हम किसानों की आय दुगुनी करेंगे और वो आय दुगुनी नहीं हुई, जबकि किसान सड़क पर आंदोलन करने के लिए उतर आए थे। और उसके बाद एमएसपी पर जो गारंटी कानून देना था, एमएसपी पे जो न्यूनतम समर्थन मूल्य देना था वो नहीं हुआ। और उसके बाद और आज किसानों की ये हालत है कि वो दिन प्रतिदिन जो है किस तरह से तकरीबन हर दिन वो 30 किसान जो है आत्महत्या करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन जिस तरह से सवाल उठ रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल पर कि वो झूठ की खेती की है और उसके बाद इसको कहीं ना कहीं दरकिनार करने के लिए और किसानों को जोड़ने के लिए Rahul GandhiBharat Jodonyayyatrara कर रहे हैं। उन्होंने साफ तौर पर न्याय जोड़ो यात्रा को लेकर साफ संदेश है कि हम लोगों को न्याय दिलाएंगे और <clears throat> जो भी चीज़ें हो रही है, क्योंकि किसानों को लेकर जब बात होती है तो उनको जो है कहीं ना कहीं जो है आ, उनके जो कर्ज में वो डूब जाते हैं, कर्ज तले उनके जो बोझ होते हैं वो किस तरह से जो है उनके ऊपर हावी हो जाता है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो वादा किया था वो अपने वादे पे खड़े नहीं उतर पाए। अब दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो वो उनको जो है कहीं ना कहीं गुजरात सरकार ने जो है ओबीसी के तरफ से कहा गया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ओबीसी है, लेकिन राहुल गांधी ने किस तरह से इसका खुलासा किया था और उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि ये जो है <clears throat> OBC समाज में ये पैदा नहीं हुए हैं और उसके बाद जो है गुजरात सरकार ने इनकी जाति को बदली है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि राहुल गांधी ने इस बात का खुलासा किया था। और दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो वो किस तरह से है भागीदारी की लड़ाई को लेकर जो है कहीं ना कहीं जो है Rahul GandhiBharat Jodonyayyatrara कर रहे हैं। उनका साफ तौर पे कहना है कि जिन लोगों को न्याय नहीं मिला है हम उनको न्याय दिलाएंगे और जो लोग कह रहे हैं कि ओबीसी समाज से प्रधानमंत्री आते हैं वो जो है ऐसा नहीं है। जिस तरह से आ, हमारे देश में किस तरह से एससी एसटी ओबीसी पर जो है अत्याचार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, उनके किस तरह से जो है आ, रेप होता है उनके ऊपर, उनके ऊपर लिंचिंग हो जाती है, कई सारी चीज़ें हैं जिसको लेकर बार बार जिक्र होता हुआ नजर आता है। लेकिन सवाल अभी भी यही है कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झूठ की खेती किया है, जो अपने 10 साल के कार्यकाल में अभी तक जो उन्होंने किया है वो कहीं ना कहीं किसानों के हित में नहीं है, किसानों के लिए जो उन्होंने वादा किया था वो नहीं है। और ओबीसी को लेकर जो बात होती है कि वो ओबीसी समाज से आते हैं, उनका भी कहीं ना कहीं राहुल गांधी ने खुलासा किया है। तो इन चीज़ों को अगर आप चाहते हैं कि लोगों को न्याय मिले, किसानों को न्याय मिले, तो आप Bharat Jodo न्याय यात्रा का हिस्सा बने और राहुल गांधी के हाथ को मजबूत करें, क्योंकि न्याय का हक मिलने तक। ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, आपके कमेंट का स्वागत किया जाएगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही, बाकी ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए the India TV. नमस्कार।
चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ना भूलें।